सीमा हैदर को लेकर ये बड़े खबर आ रही है जिसमें सीमा हैदर को पाकिस्तान से आये करीब 10 महीने होने को हैं लेकिन उसके पाकिस्तानी पती ने उसकी मुश्किले जरूर बढ़ा दी हैं अब खबर ये है कि उसने भारत में एक वकील कर लिया है अपने बच्चों की कश्टडी के लिए कानूनी लड़ाई अब सीमा हैदर के पहले पती की तरफ से छेड़ दी गई है ग्रेटर नोईडा के रभुपूरा में सीमा हैदर सचिन मीना के परिवार के साथ राजिक कुशिर से रहने का दावा करती है सीमा के साथ उनके चार बच्चे भी रहते हैं लेकिन अब इन ही बच्चों को लेकर उनके पाकिस्तानी पती गुलाम हैदर ने बड़ा पेच पसा दिया है पिछले दिनों एक इंचवी को दरान दोनों की तीखी बहस भी देखने को मिली थी इसमें गुलाम हैदर ने अपने बच्चों की कस्टडी को लेकर बात कही थी अब गुलाम हैदर के भारत में एक वकील हायर करने के बाद सामने आ गई है वो भारत में वकील करके सीमा हैदर के खलाव कानूनिक लड़ाई-लड़ेका गुलाम हेदर ने सीमा से अपने बच्चों को वापस लेने के लिए वकील किया है पिछले साल जुलाई के महीने में रभू पूरा थाने में सीमा हेदर पर 120 वी फॉरिनर आक्ट के तहट मामला दर्ज कराय क्या था पानिपत के वकील मोमिल मलिक ने यूपी पुलिस से एफ आयार की कॉपी देने सबी इस केस से जुड़े दूसरे दस्तावेज की मांग की थी का जा रहा है कि वकील ने एक एप्लिकेशन स्थानी में डिस्टेस्ट को दी थी कोट ने जाच अधिकारी को आदेश देते हुए 26 फरवरी तक कोट में जवाब दाखिल करने का समय दिया था साथ ही यार्चिका में कहा गया था जिस वक्त सीमा हैदर को गिरफतार किया गया था उस वक्त उनके चारों बच्चों की उम्र 3, 4, 5 और 6 साल थी पुलिस ने सभी को कस्टडी में रखा लेकिन इसकी सूचना इनके असली पती गुलाम हैदर को नहीं दी गई गुलाम हैदर ने सीमा के साथ सचिन को भी दोशी बताया है उसका कहना है कि सीमा से बरामच सभी दस्तावेजों में उसके पत्ती का नाम गुलाम हैदर लिखा हुआ है और इस तरह से वो उसकी कानूनी तौर पर पत्नी है दोनों की बीच तलाग भी नहीं हुआ है गुलाम के वकील मौमिल का कहना है कि सीमा उनके चार बच्चों और सचन को हर्याणा के वल्लबगड से गिरफतार क्या क्या था बाद में F.I.R. ग्रेचर नोड़ा के रविपूरा थाने में दर्ज की गई थी इस मामले की कानूनी प्रक्रिया वल्लबगड में ही बनती है मुकादमा भी यहीं दर्ज होना चाहिए था गुलाम हैदर का कहना है कि भारत की अदालत से उनको इनसाफ की उमीद है और जल्दी ही उनके बच्चे उनसे मिलें के वही सीमा का कहना है कि अगर उन्हें पाकिस्तान भेजा जाता है तो उनकी और उनके बच्चों के जान को खत्रा है पाकिस्तान के कराची में रहने वाली सीमा हैदर बीते साल 13 माई को नेपाल के रास्ते अपने चार बच्चों के साथ अवैध रूप से भारत में दाखिल हो गई थी सीमा नोईडा के रहने वाले सचन से ऑनलाइन गेम के दोरान संपर्क में आई थी बाद में दोनों ने साथ में रहने का फैसला कर लिया दोनों नेपाल के रास्ते भारत आ गए तब से सीमा सचन के परिवार के साथ ही रह रही है वही सीमा का ये भी कहना है कि गुलाम को कुछ लोग भढ़का रही है साथ रहते हुए गुलाम ने कभी बच्चों की चुंता नहीं लेकिन अब वो प्यार दिखा रहा है जाहे रह आब गुलाम हैदर मामले को अदालत की चौकट पर ले गया है जिससे सीमा हैदर और सचिन की लव स्टोरी पर नया मोड आ गया है अब सवाल है कि क्या बच्चे सीमा के पास ही रहेंगे या फिर कस्टडी गुलाम हैदर को मिलेगी प्यूर रिपोर्ट निउस एटी